Bihar में कोरोना का हो रहा है विस्फोट और अब नीतीश कुमार सरकार जाग रही है। वैसे इसमें सरकार का दोष बहुत कम है, आम लोगों का दोष ज्यादा है जो सुरक्षा का ध्यान नहीं देते हैं। Bihar में कोरोना ने बेहद भयानक और डरावनी शक्ल अख्तियार कर ली है। हाल अब यह है कि Bihar तेजी से पूर्ण लॉकडाउन की तरफ बढ़ रहा है। संक्रमितों और मौत के आंकड़ों में विस्फोटक बढ़ोतरी के बाद मंगलवार को Bihar सरकार ये फैसला ले सकती है। एक स्थानीय खबर के मुताबिक Bihar के मुख्य सचिव दीपक कुमार ने बताया है कि राज्य सरकार लॉकडाउन लगाने पर विचार कर रही है। इसको लेकर सरकार मंगलवार को फैसला ले सकती है। इसी वजह से मंगलवार को एक हाई लेवल मीटिंग तक बुला ली गई है। राजधानी पटना समेत राज्य के दस से ज्यादा जिलों में लॉकडाउन लागू किया भी जा चुका है। नौबत ऐसे नहीं आई है। दस से ज्यादा जिलों में फिर से लगे लॉकडाउन के बाद ही तीन दिन में तीन हजार से ज्यादा कोरोना पॉजिटिव मिले। इसको ऐसे समझिए कि दस जुलाई के दोपहर Bihar में चौदह हजार तीन सौ तीस कोविड पॉजिटिव थे, लेकिन तेरह जुलाई को स्वास्थ्य विभाग के ही आंकड़ों के मुताबिक संक्रमितों की संख्या बढ़कर सत्रह हजार चार सौ इक्कीस हो गई। यानी कि इस तीन दिन में तीन हजार इक्यानवे नए संक्रमित मिले हैं। Bihar में कोरोना से मौत का आंकड़ा भी कम डराने वाला नहीं है। ये आंकड़े दस जुलाई की दोपहर से तेरह जुलाई के बीच है। स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक दस जुलाई तक कोरोना से मौत की संख्या एक सौ ग्यारह थी, लेकिन तेरह जुलाई को स्वास्थ्य विभाग के अपडेट के मुताबिक यह आंकड़ा बढ़कर एक सौ चौंतीस हो गई। यानी कि तीन दिन में कोरोना ने राज्य के तेईस लोगों की जान ले ली। जाहिर सी बात है, ये आंकड़े ये बताने के लिए काफी है कि Bihar में कोरोना वाकई बेहद बुरी तरह से बेकाबू हो चुका है। राजधानी पटना में तो हालात बेहद बिगड़ चुके हैं। कंटेनमेंट जोन को अगर देखेंगे तो बहुत सारी चीजें खुल कर आएंगी। फिलहाल तो लॉकडाउन लगाने पर विचार चल रहा है, लेकिन तब तक स्थिति नहीं सुधर सकती है जब तक आम लोग इस चीज को नहीं समझेंगे। Bihar में आप सड़कों में आराम से लोगों को घूमते हुए देख सकते हैं, शादी और समारोह में जाते हुए देख सकते हैं। हाल ही में इसी तरह का एक मंत्री ने भी करा था झारखंड में। झारखंड के मंत्री ने अपने गृह प्रवेश की पार्टी दी थी, जिसकी वजह से वह खुद भी कोरोना पॉजिटिव हो गया और उसके साथ साथ उस पार्टी में आए लोग भी कोरोना पॉजिटिव हो गए। वहीं एक मामला शादी का भी आया था, जो लॉकडाउन खुलने के बाद शादी में सौ लोगों की बारात लेकर पहुंचा था और ये मामला पटना का कहा जाता था और ऐसे में बहुत लोगों को कोरोना हो गया था। इस तरह से अगर लोग अपने विचार को रखेंगे तो ये समझ लीजिए कि कोरोना और भी ज्यादा फैलेगा और भी भयानक रूप ले लेगा। आम लोगों को जागने की बहुत ज्यादा जरूरत है।